Hello friend, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे और हम सभी अच्छे हैं। तो फ्रेंड, ये है, आज है ट्वेंटी नाइन दिसंबर। तो आज ना बच्चों की छुट्टी थी और सुबह नहा धो करके मैं लग गई हूँ अपनी पूजा वगैरह करने के लिए। झाड़ू पोछा और सब कुछ बहुत अधिकतर काम हो गया है। तो फ्रेंड, आज थर्सडे था तो आज ना कपड़े नहीं धोने थे, तो इसीलिए झाड़ू पोछा करके मैं नहा ली हूँ और बच्चे अभी नहाए नहीं हैं, नहा लेंगे बस मेरे नहाने के बाद। <clears throat> तो यहाँ पर मैं कर रही हूँ अपनी पूजा सुबह की और आधा सा मैंने नाश्ते की तैयारी भी करके रखी हुई है। और ये देखिए, ये मैं पूजा कर रही थी तब तक रिद्धिमा और ईशा दोनों ने ये आलू छील करके और मैश करके रख दिए हैं और ये बथुआ मैंने उबाल करके रख दिया था ठंडा करने के लिए, तो ठंडा हो जाएगा तो बस इसे मैं पूजा करने के बाद मिक्सी में पीस लूँगी। तो अब देखिए, ये आलू मैश करके रख दिए थे दोनों बहनों ने, तो बस मैंने मसाला उनमें डाल करके और मिक्स कर दिया है। और ये बथुआ उबला हुआ ये मैं बस पीस ले रही हूँ मिक्सी में। तो ये देखिए, ये बथुआ मेरा पीस गया है और इसमें से आधा बथुआ तो मैं जो है उसमें आटे में मिक्स करूँगी, बथुए का आटा लगाऊँगी और आधा बथुआ से मैं जो है रायता बनाऊँगी बच्चों के लिए। तो फ्रेंड, बथुआ जो है गर्म होता है तो इसीलिए सर्दियों में नुकसान नहीं करता है रायते में। तो बथुए का रायता बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, गर्म रहता है, तो इसीलिए मैं बथुए का रायता बना दूँगी बच्चों के लिए। और छुट्टी रहती है तभी रायता वगैरह खा पी पाते हैं बच्चे, नहीं तो सुबह सुबह स्कूल चले जाते हैं और फिर शाम को तीन बजे आते हैं, तो तीन बजे के बाद तो दही मठा कुछ भी नहीं खा पाते हैं। वैसे ही उनको हल्की फुल्की सर्दी खांसी सी है होती रहती है। और ये देखिए, ये मैंने आटा लगा लिया था बथुआ का और आलू मैश कर रखे थे। तो ये देखिए, ये बथुए और आलू के मिक्स पराठे बना रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, थाली लग के तैयार कर दिए मैंने लगा करके और बच्चों को दे दूँगी अभी ये नाश्ता।
तो फ्रेंड ये देखिए बच्चे कर रहे हैं नाश्ता, बाहर बालकोनी में धूप आ जाती है तो बस वहीं पर बैठ करके, और आप सब लोग भी कर लीजिए। बथुआ और आलू के पराठे और बथुए और बूंदी का रायता बनाया है फ्रेंड। अगर पसंद आए तो लाइक और कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। और ये देखिए फ्रेंड, ये ना मैं कुछ ऊन के गोले लेकर के आई थी। एक छोटे छोटे से गुल्ले भी मिल जाते हैं उनके, और ज़्यादा उनकी ज़रूरत नहीं थी, तो मैं ये थोड़ी तीन चार तरह की ऊन लेकर के आई थी और क्रोशिया से ना कान्हा जी की पोशाक बनाने के लिए। तो बस मैं यहाँ पर बैठ गई हूँ खाना वाना खाने के बाद कान्हा जी की पोशाक बनाने के लिए। तो ये देखिए ये ऊपर की चोली बन चुकी है और ये देखिए अभी इसका घेरा बनाना बाकी है। तो बस मैं ना यहाँ पर घेरा बना रही हूँ उसका, और आज जितनी पोशाक बन जाएंगी उतनी मैं बना लूँगी, एक दो तीन कितनी भी बन सकती हैं। और ये देखिए ये एक पोशाक बन चुकी है और दूसरी मैं अभी बना रही हूँ, यहाँ पर एक और बना रही हूँ। टाइम था तो मैंने बना लिया। ये देखिए ये दोनों पोशाक मैंने बना ली हैं। और फ्रेंड मुझे कमेंट में बताइएगा कैसी लगी आपको मेरी पोशाक।
ले अच्छे से।
और ये रिद्धिमा की फ्रेंड I थी आज, इनको ना ग्रुप ग्रुप प्रोजेक्ट बनाना था, तो ग्लोबल वार्मिंग का बनाना था, बस यही बनाने में लगे हुए हैं बच्चे। तो देखिए फ्रेंड ये बना रहे थे रिद्धिमा और उसकी फ्रेंड मिल करके अपना प्रोजेक्ट। अभी ये इतना बन चुका है, ग्लोबल वार्मिंग का प्रोजेक्ट है। अभी इसमें थोड़ा सा काम बाकी रह गया है। जैसे ये बिल्डिंग है, इनमें यहाँ पर बनाने हैं विंडो वगैरह, और ये मोटर लगी है, इसमें बॉल लगाएंगे, एक ग्लोब बनाएंगे उसको, फिर ये बैटरी से चलेगा। स्विच भी इधर लगा रखा है, ये सेट कर दिया है, बस बॉल लगानी बाकी रह गई है।
मैम उसकी बैटरी खराब हो जाएगी, खत्म हो जाएगी मतलब।
तो फ्रेंड बहुत सारा टाइम लग गया इसको बनाने में।
पूरे हम दो बजे से लग रहे हैं।
<laughs> दो बजे से लग रहे हैं, साढ़े छः हो गए।
अब बज रहे छः। साढ़े छः हो गए।
दो बजे से लग रहे थे बच्चे, साढ़े छः हो गए हैं। अभी इनकम्प्लीट है, अभी कंप्लीट भी नहीं हुआ है।
मतलब इसकी आप सुनती नहीं हो एक बार।